अगर आपने भी Moto Edge 40 Neo या फिर Moto Edge 40 को लिया है तो इस फ़ोन के अंदर में काफ़ी कमाल के features देखने को मिलते हैं। मैं tips and tricks नहीं बताऊंगा कि क्या feature सेटिंग्स वगैरह में देखने को मिलते हैं, पर इसका एक बहुत ही यूजफुल feature है जो ready for assistant है, उसके बारे में पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। कैसे आप अपने motorola फ़ोन से पूरा एप्पल ecosystem वाला मज़ा ले सकते हो।
सबसे पहले कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट्स के बारे में बता देता हूँ। तो Moto Edge 40 या फिर Moto Edge 40 हो, अगर उसको अपने लैपटॉप के साथ में कनेक्ट करना है तो उसका दो मेथड आता है। पहला तो वायरलेसली कनेक्ट कर सकते हो, तो बेसिकली आपका फ़ोन और लैपटॉप सेम वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए। दूसरा, आप टाइप सी की केबल के मदद से भी अपने लैपटॉप को कनेक्ट कर सकते हो। तो ये दो मेथड है। इसके अलावा जो इसका ऐप है फिलहाल विंडोज़ के लिए और एंड्रॉयड के लिए अवेलेबल है। तो अगर आपके पास विंडोज़ का पीसी वगैरह है तो उसके साथ आप कनेक्ट कर पाओगे, और एंड्रॉयड का कोई टैबलेट है या फिर कोई दूसरा फ़ोन है तो उसके साथ भी कनेक्ट कर पाओगे। ये मैक के साथ काम नहीं करता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप में ready for assistant का ये जो ऐप है ये मिल जाएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस ऐप को सबसे पहले डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में, और जब फर्स्ट टाइम इस ऐप को ओपन करोगे और अपने फ़ोन में रेडी फॉर ऐप को जब ओपन करोगे तो लैपटॉप में जो ऐप है उसमें क्यूआर कोड रहेगा, उसको अपने फ़ोन से स्कैन जैसे करोगे वैसे ये कनेक्ट हो जाएगा। पर ध्यान यही रखना कि लैपटॉप और फ़ोन सेम वाईफाई से कनेक्ट होने चाहिए, तभी ये कनेक्शन स्टेबल होगा। अब वन बाई वन आपको features के बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे लैपटॉप मेरा कनेक्ट है तो वो दिख रहा है, और अगर लैपटॉप की स्क्रीन में देखोगे तो यहाँ पे फ़ोन, उसका बैटरी परसेंटेज वगैरह सब कुछ देखने को मिल रहा है। तो जो फ़ोन में ऑप्शन मिलता है ऑलमोस्ट वो सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे इसका जो लैपटॉप का ऐप है उसमें भी देखने को मिलेगा। तो अब क्विकली जो यहाँ पे ऑप्शंस मिलते हैं इनके बारे में बता देता हूँ। तो सबसे पहले मिलेगा वो ऐप स्ट्रीमिंग है। बेसिकली जो फ़ोन में ऐप इंस्टॉल्ड है वो किसी भी ऐप को आप डायरेक्ट जो है अपने लैपटॉप या फिर पीसी में देख सकते हो। सपोज मैं हॉटस्टार यहाँ पे ओपन करता हूँ तो देख सकते हो वहाँ पे एक साइड में एक नई विंडो ओपन हो गई है। उसको मैं अगर बड़े साइज़ में कर लूँ तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ अपनी प्रोफाइल। कुछ हिसाब से आप जो है मिनिमाइज कर सकते हो, स्क्रीन के साइज़ को कम ज़्यादा कर सकते हो। तो ये पार्टिकुलरली जो भी ऐप्स फ़ोन में इंस्टॉल्ड है वो सारे ऐप्स में काम करता है। आप किसी भी ऐप को यहाँ पे ओपन कर सकते हो और वो ऐप लैपटॉप या फिर पीसी में बहुत ही ईजिली चल जाती है। और दूसरा जो ऑप्शन मिलता है mobile डेस्कटॉप पर, इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से सबसे पहले ओरिएंटेशन अपना सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्टार्ट कर लेता हूँ। तो एक नई विंडो ओपन हो चुकी है लैपटॉप में मेरे। अब यहाँ पे मेरा जो फ़ोन है बेसिकली वही एक यहाँ, यहाँ पे नए तरीके से ओपन हो चुका है। जैसे अगर मुझे क्रोम वगैरह एक्सेस करना हो तो मैं यहीं से ओपन कर सकता हूँ। तो ये जो भी क्रोम ओपन हो रहा है ये मेरे फ़ोन का क्रोम है, ना कि लैपटॉप का है। यहाँ पे अगर मैं कोई वेबसाइट ओपन करता हूँ तो पूरा डेस्कटॉप वाली फील देगी। तो आप देख सकते हो अभी ये जो ओपन हुआ है एक्चुअली मेरे फ़ोन का क्रोम ब्राउज़र है जो कास्ट हो चुका है इस लैपटॉप में। तो यहाँ पे आप देखो पूरा जो एक्सपीरियंस मिलेगा वो ऐसा लगेगा कि आप डेस्कटॉप वाला ऐप यूज़ कर रहे हो। ओरिएंटेशन भी चेंज कर सकते हो, पोर्ट्रेट में चाहिए या फिर लैंडस्केप में चाहिए तो क्विकली वहाँ पे आपको दिख जाएगा और यहाँ से रेजोल्यूशन भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो एक बार आपके फ़ोन की डिस्प्ले यहाँ पे कास्ट हो गई तो सारी ऐप्स भी ओपन हो जाएंगी। यहाँ पे जो भी ऐप्स फ़ोन में इंस्टॉल्ड हैं वो सारी यहाँ पर देखने को मिल जाती है, उनको यूज़ कर सकते हो बड़े स्क्रीन में। अब इसमें जो तीसरा ऑप्शन मिलता है वो वेबकैम का है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है कुछ लोगों के लिए। तो वेबकैम पर अगर क्लिक करते हो तो ये कनेक्ट होगा अभी तुरंत ही फ़ोन के साथ में। और यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे फ़ोन का कैमरा, बैक कैमरा ओपन हो चुका है और प्रीव्यू भी लैपटॉप में तुरंत देखने को मिल जा रहा होगा।
और यहीं से आप जो है फ्रंट कैमरे में भी स्विच कर सकते हो। तो कुछ इस टाइप से ये फ्रंट कैमरा भी चल जाएगा, तो वीडियो कॉल वगैरह करने में ये काफ़ी आसानी होगी। तो बेसिकली आपका जो कैमरा है वो वहाँ पे दिख जाता है लैपटॉप की स्क्रीन में बड़े साइज़ में। और जैसे इसमें जूम वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाता है तो आप जूम भी कर सकते हो, कुछ हद तक आप देख सकते हो, ऐसे जूम भी कर पाओगे। और स्टूडियो लाइट का भी एक ऑप्शन मिलता है इसके अंदर में, तो स्टूडियो लाइट को अगर ऑन कर लेते हो तो फ्लैश बेसिकली फ़ोन का फ्लैश ऑन हो जाता है। तो ये feature काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। बेसिकली सारी सेटिंग्स mobile में तो मिलती हैं और लैपटॉप के जो ऐप है उसमें भी मिल जाती है। अब इसमें जो अगला ऑप्शन है वो फाइल ट्रांसफ़र का है। तो बेसिकली एक नई विंडो ओपन हो जाती है लैपटॉप के अंदर में, जहाँ पर जो भी फाइल्स होती हैं फ़ोन की वो सारी यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। जैसे इंटरनल स्टोरेज बोल के एक ऑप्शन मिल गया। अब यहाँ पर सारी फ़ोटोज़ या फिर जो भी कुछ आपके फ़ोन में है वो सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप देख सकते हो मेरी कुछ फ़ोटोज़ हैं जो मेरे फ़ोन में है वो यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो मैं इसको तो यहाँ से कॉपी कर सकता हूँ और अपने लैपटॉप पे जाके इसको पेस्ट भी कर सकता हूँ। तो बेसिकली ये डेटा ट्रांसफ़र करने में भी काम आ जाएगा। ऐसे ही आप आपके लैपटॉप में कोई फाइल पड़ी हो तो उसको डायरेक्ट फ़ोन में भी कॉपी पेस्ट कर सकते हो। अब इसका जो अगला ऑप्शन मिलता है वो बेसिकली हॉटस्पॉट का है। तो फ़ोन का एक हॉटस्पॉट जनरेट हो जाएगा, उसके थ्रू लैपटॉप कनेक्ट हो जाएगा और अगर आपके फ़ोन में इंटरनेट ऑन है तो वो आप एक्सेस कर सकते हो। तो सिंपली इस पर हॉटस्पॉट पे क्लिक करोगे तो अभी जिस वाईफाई से मेरा लैपटॉप कनेक्ट है उससे ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट होगा और इस फ़ोन के हॉटस्पॉट से वो कनेक्ट हो जाएगा। फिर इसमें जो अगला ऑप्शन मिलता है वो बेसिकली पीसी लॉक का है। तो सिंपली इस पर करके आप अपने पीसी को लॉक कर सकते हो। तो मैंने इस पर क्लिक किया और मेरा लैपटॉप जो है वो इंस्टेंटली लॉक हो चुका है और यहाँ पे मार्क भी कर रहा है कि मेरा लैपटॉप लॉक हो चुका है। अब यहाँ से अनलॉक तो नहीं कर पाओगे, अनलॉक मैनुअली करना होगा, लैपटॉप का जो भी पासवर्ड होगा वो एंटर करके। अब इसमें जो फाइनल और लास्ट ऑप्शन मिलता है वो है स्मार्ट क्लिपबोर्ड का। तो बेसिकली इसमें होगा क्या, अगर आप फ़ोन से कुछ कॉपी करते हो तो लैपटॉप में पेस्ट कर सकते हो, लैपटॉप से कुछ कॉपी करते हो तो फ़ोन में कर सकते हो। सपोज अगर कोई मैसेज है आप उसको यहाँ से कॉपी करते हो अपने लैपटॉप से तो ऑटोमेटिकली जो है वो इसमें आ चुका है फ़ोन के अंदर में। अब आप जाके इसको पेस्ट कर सकते हो। तो ये बेसिकली मैकबुक में जैसे होता है ना, सेम वही चीज़ें हैं। जैसे आईफोन से कुछ भी कॉपी करो मैक में पेस्ट कर दो, वही सेम एक्सपीरियंस आपको ये वाला feature देता है। और अगर आप फ़ोन पे कुछ टाइप कर रहे हो तो इसको भी आप फ़ोन से कॉपी करो और इसको जाके डायरेक्ट लैपटॉप के अंदर में पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ से मैं इसको पेस्ट किया तो वहाँ पे आ गया। अब इसमें जो नोटिफिकेशन वाला सिस्टम है वो पूरा आपको एप्पल ecosystem की याद दिला देगा। अगर व्हाट्सएप पे कोई मैसेज आता है तो फ़ोन पे तो आएगा ही आएगा, साथ ही साथ आपके लैपटॉप पे भी आएगा और यहाँ से जाके आप इंस्टेंट उसको रिप्लाई भी कर सकते हो। अगर कुछ करना है तो यहाँ पे जाके आप रिप्लाई कर दो तो मैसेज चला जाएगा। तो ये जो है सारे ऐप्स पे काम करता है। मैंने व्हाट्सएप आपको दिखाया, कोई टेक्स्ट मैसेज आता है तो वो भी नोटिफिकेशन आएगा। और अगर कोई कॉल आती है तो फ़ोन पे तो आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, इसके साथ ही साथ लैपटॉप पे भी नोटिफिकेशन आता है। तो आप चाहो तो लैपटॉप से भी कॉल को एक्सेप्ट कर सकते हो, आंसर कर सकते हो। कॉल जो है वो एक्सेप्ट हो चुकी है तो आप बात कर सकते हो डायरेक्टली अपने लैपटॉप से। यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा डायलर आ गया जैसे फ़ोन में आता है। और यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह भी कर सकते हो, वो सारा ऑप्शन भी मिल जाएगा। बेसिकली वो सारा feature आ जाता है जो फ़ोन में है, वो पूरा एक हिसाब से बोल सकते हो कास्ट हो जाता है इसके अंदर में। तो एंड में मैं बस आपको इतना ही बोलना चाहूँगा, अगर आपके पास में Moto Edge 40 Neo या फिर एज फोर्टी है तो यहाँ पे जो रेडी फॉर असिस्टेंट वाला feature है इसको यूज़ करिए, पूरा आपको एप्पल ecosystem वाली फील आएगी। बार बार फ़ोन पे जाके नोटिफिकेशन देखने की जरूरत नहीं, सारा नोटिफिकेशन लैपटॉप पे आ जाएगा। इवन कोई फाइल वगैरह ट्रांसफ़र करनी हो तो आप इजीली कर सकते हो। बस रिक्वायरमेंट इतनी सी है कि ये दोनों डिवाइसेस बेसिकली आपका लैपटॉप और फ़ोन एक ही वाईफाई से कनेक्ट होने चाहिए। अगर एक ही वाईफाई से कनेक्ट है, फ़ोन लॉक वगैरह भी है, फिर भी अगर कोई नोटिफिकेशन वगैरह आता है तो इजीली वो आपको दिख जाएगा आपके लैपटॉप पर।
आई होप कि Moto Edge 40 Neo का जो रेडी फॉर असिस्टेंट वाला feature है आपको यूज़फुल लगा होगा। अब आपको ecosystem यूज़ करने के लिए एप्पल आईफोन की नीड नहीं है, एंड्रॉयड फ़ोन हो और विंडोज़ का कोई भी लैपटॉप वगैरह हो, इजीली आपका काम हो जाएगा। बाकी अगर फिर भी कुछ कन्फ्यूजन क्वेरी हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगले वीडियो में।